Hello everyone, welcome to Magnet Brains. My name is Hemant Tumre. स्वागत किया जाता है आपके अपने चैनल Magnet Brains में, जो प्रोवाइड करता है quality education full course content के साथ। जी हाँ, फुल कोर्स कंटेंट, कुछ भी ऐसा नहीं है सर जो आपको यहाँ छोड़ा जाता है। हंड्रेड परसेंट क्वालिटी एजुकेशन दी जाती है बढ़िया और शानदार तरीके से। मजा आ जाएगा सर एक तरफा तरीके से, ठीक है। आप सभी जानते हैं Magnet Brains के दो चैनल है, एक इंग्लिश मीडियम और एक हिंदी मीडियम। इंग्लिश मीडियम की बात करूं तो केजी से लेकर ट्वेल्थ तक की एजुकेशन दी जाती है बढ़िया और शानदार तरीके से, जिसमें सारे topic wise NCERT solution, MYQs, MCQs, one shot, crash course, DPP, PYQs सब कुछ करवाए जाते हैं। और ncert तो पूरी कवर करते हैं सर बढ़िया और शानदार तरीके से। फिर बच्चा फंस जाता है सर, नोट्स क्या होता है कभी कभी शुरू में छूट गए, बना नहीं पाए, तो ये जो E-book E-Notes होती हैं ये सब कुछ आपको बढ़िया शानदार तरीके से प्रोवाइड किया जाता है, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाती है। बस वहां जाइए, वहां से उठाइए सारे नोट्स को और बढ़िया तरीके से पढ़ाई चालू कर दीजिए। बाकी आप जानते हैं Magnet Brains हिंदी मीडियम भी है, जिसमें आप प्रोवाइड करते हैं एकदम क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक की एजुकेशन, ठीक है। कोई दिक्कत की बात तो नहीं है। जो सेगमेंट अपन इंग्लिश मीडियम में करवाते हैं वही सेगमेंट आपके हिंदी मीडियम में होते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और दिल्ली बोर्ड और आप अगर देखें तो CBSE बोर्ड के साथ MP board, UP board, Bihar board और राजस्थान बोर्ड को भी कवर किया जाता है शानदार और बढ़िया तरीके से। डन। चलिए तो आज स्टार्ट करेंगे सर जी carbylamine test. Carbylamine important है, इसको अपन कहते हैं isocyanide test. जैसे अपन ने हिंसबर्ग रिएजेंट पढ़ा था ना, हिंसबर्ग टेस्ट, जो क्या करता था सर जी, प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शियरी amines के बीच में डिस्टिंग्विश करता था, वैसे ही होता है सर carbylamine test. इंपॉर्टेंट, शानदार और लाजवाब, मजा आएगा सर इसमें। क्या होगा सर, मजा आएगा इसमें। carbylamine test, और इसी को कहते हैं isocyanide test. सर इसमें पता कुछ नहीं होता, आइसोसाइनाइड बनना है। क्या बनना है? आइसोसाइनाइड, मतलब एनसी बनेगा। सर काम का टेस्ट है, मैं कहता हूं ना, इसको लगा डाला तो लाइफ झिंगा लाला, एकदम झिंगा लाला, बिल्कुल एकदम। करे चालू, बिल्कुल सर चालू करने वाले हैं, एक तरफा टेस्ट है। देखिए अच्छा, सबसे पहली बात बेटा, ये टेस्ट सिर्फ देता है प्राइमरी अमीन, और कोई नहीं देगा सर। सिर्फ प्राइमरी अमीन देता है, नहीं, सिर्फ प्राइमरी अमीन देता है ये टेस्ट और कोई भी नहीं देता। ये बात मान के चलिए। मैंने कहा ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं है, प्राइमरी अमीन देता है ना, देख लेंगे। चलो आ जाओ सर, देखो क्या होता है, आर एन एच टू, ठीक है, ये होता है अपना प्राइमरी अमीन। मैंने कहा ठीक है सर, बिल्कुल एक नंबर, एक नंबर, एक number, primary amine, primary amine, okay. इसकी रिएक्शन क्लोरोफॉर्म और एल्कोहलिक केओएच, क्लोरोफॉर्म और अल्कोहलिक KOH। बात समझ रहे हो? क्लोरोफॉर्म जानते हो ना, वही हिंदी पिक्चर का टंग जाता है ना कोई भी, फट से बेहोश हो जाता वही। और सर अल्कोहलिक KOH जानते हो कि नहीं जानते हो? बिल्कुल सर। यहां बनता है आइसोसाइनाइड। क्या बनता है? आइसोसाइनाइड। तो बना दो आर एन सी, ये बन गया आइसोसाइनाइड। अब आप जानते हो अल्कोहलिक KOH क्या करता है? KCl बनाएगा और H2O बनाएगा। और ये जो <coughs> आइसोसाइनाइड होता है, ये जो दिख रहा है ये आइसोसाइनाइड, ये ये बहुत गंदी फाउल स्मेलिंग होती है इसकी। कैसी होती है? फाउल स्मेल, बहुत बेकार सी, एकदम ऐसा हो जाएगा भैया, इतने खतरनाक तरीके से इसकी स्मेल आपको देखने को मिलती है, फाउल स्मेलिंग होती है सर ये। तो जैसे ही आपको ऐसी स्मेल मिल जाए तो भैया चिल्ला के कह देना भैया प्राइमरी अमीन है। क्या है भैया? प्राइमरी अमीन है, बिल्कुल प्राइमरी अमीन, कोई दिक्कत की बात यहां पर नहीं है। देखिए प्राइमरी अमीन चाहे वो कोई सा भी हो, चेन वाला हो चाहे बेंजीन वाला हो, चाहे वो एलिफेटिक हो चाहे वो एरोमेटिक हो, reacts with chloroform in the presence of alcoholic KOH to form foul smelling carbylamine. ठीक है, carbyl amine, carbyl amine बना लेता है। क्या बना लेता है? आइसोसाइनाइड को carbyl amine कहते हैं। ठीक है, ये तैयार कर लेता है। देखिए प्राइमरी अमीन क्लोरोफॉर्म KOH दिख रहा है, थोड़ा सा हीट करा, क्या बन गया? आइसोसाइनाइड, KCl और H2O। कोई दिक्कत की बात नहीं है। दूसरी बात ये देखिए सर, एनिलीन के साथ भी होता है। पहले इसको नोट डाउन करो फिर अपन एनिलीन वाली पे आते हैं। पहले इसको नोट डाउन करो फिर अपन एनिलीन वाले पे आते हैं। ठीक है, कोई दिक्कत की बात यहां तक नहीं है। जल्दी नोट डाउन करेंगे, जल्दी फटाफट जल्दी नोट डाउन करेंगे, पक्का डन। चलो अब देखो, ठीक है सर, ये भी प्राइमरी अमीन है, हाँ कोई दिक्कत नहीं सर, दो हाइड्रोजन लगे मतलब प्राइमरी है, कंफर्म बात है। फिर ये क्लोरोफॉर्म और ये आपका फिर से अल्कोहलिक KOH, बना दीजिए आइसोसाइनाइड, बना दीजिए आइसोसाइनाइड। ये देखिए ऊपर लग गया NC plus H2O plus KCl, ये देखिए। और ये जो है इसको अपन कहते हैं फिनाइल आइसोसाइनाइड। क्या कहते हैं? फिनाइल आइसोसाइनाइड। दिखा, देख लीजिए भैया, फिनाइल आइसोसाइनाइड। ठीक है, ये देखिए एनिलीन क्लोरोफॉर्म KOH क्या बन गया? फिनाइल आइसोसाइनाइड। और ये भैया secondary and tertiary amines aliphatic as well as aromatic do not give this test. Sir एक बात याद रखना, ना सेकेंडरी देगा ना सेकेंडरी अमीन देगा और ना टर्शियरी अमीन देगा। सिर्फ और सिर्फ ये टेस्ट देता है सर कौन? हमारे प्राइमरी अमीन। कौन देते हैं सर? सिर्फ प्राइमरी अमीन यही टेस्ट को देते हैं और कोई नहीं देता है। बिल्कुल शानदार बात है, ये बात आपको पता होनी चाहिए, 101% पता होनी चाहिए। जल्दी नोट डाउन करेंगे इसको, फटाफट जल्दी नोट डाउन करेंगे तभी मजा आएगा, नहीं तो नहीं आने वाला। क्लियर है? जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए। हो गया? डन, पक्का? चलिए ये लीजिए, स्क्रीनशॉट लीजिए जल्दी। चलिए तो अब इसका देखते हैं अपन मैकेनिज्म। सर वैसे मैकेनिज्म <coughs> इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी पढ़ लो सर, जरूरी है, जरूरी है। सर देखो यार, अभी आपने एक रिएक्शन देखी है ना, ये देखिए आपने रिएक्शन देखी, इसी रिएक्शन को मैं कंप्लीट करवा रहा हूं। कैसे बनता है आइसोसाइनाइड अपन देखने वाले। सर इसमें पहले आपने क्लोरोफॉर्म यूज किया था। क्लोरोफॉर्म क्या होता है सर जी? क्लोरोफॉर्म बहुत इजी होता है, ऐसा होता है क्लोरोफॉर्म, ये होता है क्लोरोफॉर्म, बिल्कुल सर यही होता है, ठीक है, ये होता है अपना क्लोरोफॉर्म CHCl3, इसको कहते हैं क्लोरोफॉर्म। मैंने कहा ठीक है सर। अब इसकी रिएक्शन पहले अपन करवा रहे हैं सर किससे? KOH से। ओके, KOH से। KOH क्या करता है? इसको देता है OH माइनस। क्या देता है सर? OH माइनस। क्या करा सर इसने? OH माइनस दे दिया। अब देखो सर, अपन सब जानते हैं सर आसानी से क्लोरीन सबके सब बहुत ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होते हैं, तो सर बॉन्ड को अपनी तरफ खींच के रखते हैं, तो ये सबके सब इलेक्ट्रोनेगेटिव होंगे और <coughs> कार्बन क्या होगा? इलेक्ट्रोपॉजिटिव। तो कार्बन क्या करता है? हाइड्रोजन से खींच के रखता है, चल भाई इधर दे, तो ये हाइड्रोजन का पूरा का पूरा पेयर छुड़ा लेगा। फिर यहाँ हाइड्रोजन क्या बचेगा? H plus, तो ये H plus और ये OH क्या बना लेगा? Minus H two, minus H two. बात समझ में आए? <coughs> ये सब इलेक्ट्रोनेगेटिव, कार्बन इलेक्ट्रोपॉजिटिव, तो भैया उसने क्या करा है? हाइड्रोजन का लोन पेयर ये पूरा बॉन्ड छुड़ा लिया, तो ये बना H plus और ये OH माइनस क्या बना लेगा? H2O। अब कार्बन के पास क्या हुआ सर? ये पूरा बॉन्ड आ गया, तो उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आ गया, ये माइनस चार्ज, और उसके पास ये थी <coughs> ये। अब क्या हुआ, यहां से क्लोरीन कह रहा भैया मैं जा रहा हूं, क्लोरीन ने ये लोन पेयर लिया, ये बॉन्ड लिया और निकल गया Cl माइनस बना के, और ये K था, था क्या नहीं, ये K और ये Cl माइनस क्या बना लेगा सर? KCl। अब क्या बचा ये बताओ सर, कार्बन के साथ दो क्लोरीन जुड़े हैं बस, और उसके पास बस लोन पेयर। अब माइनस चार्ज हट गया ना, माइनस चार्ज हट गया, वो जो उसने एक्स्ट्रा छुड़ाए थे भैया वो हट गए और ये तैयार हो गया। इसको पता है क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है डाइक्लोरो कार्बीन। क्या कहा जाता है? डाइक्लोरो कार्बीन। क्या कहा जाता है? डाइक्लोरोकार्बीन। देखो जल्दी, क्या कहा जाता है इसको? डाइक्लोरोकार्बीन। कोई तकलीफ इसमें? इसमें कोई तकलीफ हो तो बताइए। और सर ये एक इलेक्ट्रोफाइल है। अब कुछ लोग कहते हैं सर कैसे पता आपको ये इलेक्ट्रोफाइल है, आपको इसने बताया था क्या आके? मैंने कहा आप खुद देखो भाई, इस कार्बन के पास दो ये शेयर्ड, दो ये शेयर्ड, चार और दो छह, मतलब ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट कंपाउंड है। क्या भैया? इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट कंपाउंड, इसीलिए मैंने इसको क्या बोला है? इलेक्ट्रोफाइल। अब कहानी चालू होती है सर, जब ये बन जाता है डाइक्लोरोकार्बीन, अब कहानी चालू होती है। अब लेके आओ आप किसको? amines को। ये आ गया आपका अमीन, देखिए ये आया आपका अमीन, ये आया आपका अमीन आर एन एच टू, दिख रहा है? हम सब जानते हैं इसके पास होता है सर लोन पेयर, होता है क्या नहीं होता है? अब लेके आओ डाइक्लोरोकार्बीन को, ठीक है, है क्या नहीं है? अब भैया इसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी है, तो ये कहता भैया मेरे को तो चाहिए इलेक्ट्रॉन, तो इसने इस पे हमला बोला। तो नाइट्रोजन तो भैया दिलदार आदमी है, नाइट्रोजन कहता है ठीक है ले ले यार, तू भी क्या याद रखेगा, ले ले जा ले ले। तो ये नाइट्रोजन, एक हाइड्रोजन ऊपर, एक हाइड्रोजन ऊपर, इससे कौन जुड़ गया? कार्बन, और कार्बन से दो क्लोरीन जुड़े हुए, ये दिख रहा है। और कार्बन के ऊपर लोन पेयर, कार्बन के ऊपर लोन पेयर और माइनस चार्ज भी है। ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं यहां तक? यहां तक कोई दिक्कत हो तो बताइए पहले, जल्दी इतना नोट डाउन करिए। चलो यहां तक क्लियर हुआ, डन। ये लोन पेयर मत दिखाओ, अब कोई दिक्कत नहीं है सर। लेकिन नाइट्रोजन के लोन पेयर चले गए तो नाइट्रोजन के ऊपर कौन सा चार्ज आ गया? प्लस। भैया दूसरे साइन से दिखाएंगे, ये हो गया प्लस। अब भैया अगर आपको याद हो तो तीन KOH आए थे, एक KOH तो ये रहा, एक और KOH आने वाला है, एक और KOH आने वाला है, बिल्कुल ठीक है। चलो भाई ये आ गया हमारा एक और KOH, हमने कहा कोई दिक्कत की बात नहीं है, KOH आ गया तो बढ़िया चल रहा है, एक नंबर काम होगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब ये KOH क्या करता है सर? ये आपको प्रोवाइड करता है OH माइनस, ठीक है, ठीक। अब आपके पास क्या होता है, नाइट्रोजन के पास ये एसिडिक, अ, हाइड्रोजन दिख रहा है, ठीक है, तो ये जाएगा इसके साथ मिलने H प्लस बना के, ठीक है सर। और ये जो इसका बॉन्ड है, ये बॉन्ड कहाँ शिफ्ट होगा वो देख लेते हैं। सर ये बॉन्ड तो कहीं ना कहीं जाएगा ना, ये बॉन्ड हाइड्रोजन तो H प्लस बना के चले आएगा, तो ये जो बॉन्ड होता है ये इसके पास शिफ्ट होता है। तो सर ऑलरेडी यहां पर एक बॉन्ड था, डबल बॉन्ड बन जाएगा, बन जाएगा क्या नहीं? और इसी का फायदा ये क्लोरीन उठा लेगा, क्लोरीन कहेगा मैं भी जा रहा हूं, क्लोरीन कहेगा पीछे से तेरे पास डबल बॉन्ड तो आ रहा है, मेरा क्या करेगा, मैं तो जा रहा हूं, तो भैया ठीक है। तो यहां से क्या हो रहा है सर, पहले तो ये H2O बन के निकल रहा है, माइनस H2O, ठीक है, उसके बाद ये Cl भी निकल रहा है और इससे K बना लेगा तो क्या हो जाएगा, माइनस KCl, माइनस KCl। अब हुआ क्या जरा देखो, प्यार से देखना सर, R N ऊपर H लगाए, ठीक है, बात को समझना, इधर प्लस चार्ज, ठीक है, <coughs> ये डबल बॉन्ड आया कार्बन पे, ये क्लोरीन चला गया, तो अभी भी एक क्लोरीन लगा हुआ है और उसके ऊपर क्या है सर, माइनस चार्ज। ये देखो, दिख रहा है क्या नहीं दिख रहा है? इस तरीके की चीजें दिखा सर, बिल्कुल दिखाओ, दिखाओ तो बताइए सर। ये देखिए इस तरीके, ये हो गया सर। सर फिर से मेरा एक और बात, वही सेम प्रोसेस, फिर से यहां पर कौन आया, KOH आया, क्या देगा सर, OH माइनस देगा, OH माइनस देगा। सर इसको थोड़ा ऐसा लिखो, ठीक है, क्या देगा, OH माइनस देगा। मैंने कहा ठीक है सर। अब अगर OH माइनस फिर से देगा तो ये देखो ऊपर दिख रहा है एक और H है इसके पास, ये H, हम्म, ये H, ये H फिर से इसके साथ H2O बना लेगा और यहां से निकलने की तैयारी में रहेगा। तो सर फिर से ये बॉन्ड किधर की तरफ शिफ्ट होगा, इधर की तरफ होगा क्या नहीं होगा? और इसी का फायदा उठा के क्लोरीन यहां से निकलेगा, क्लोरीन बोलेगा भैया के से अपन दोनों फिर चलते हैं, माइनस KCl। और फाइनली आपका क्या बन गया, आर सिंगल बॉन्ड एन, और इनके बीच में जाएगा ट्रिपल बॉन्ड। सर ये बन गया आपका आइसोसाइनाइड, ये देखिए ये बन गया आपका आइसोसाइनाइड। और अगर आप रिएक्शन में देखें तो तीन KCl निकल गए और तीन H2O निकल गए। देखिए एक KCl, दो KCl, तीन KCl, एक H2O, दो H2O और तीन H2O, पूरी रिएक्शन हो गई। और तीन KOH भी आए प्रेजेंस में, देखो एक KOH, दो KOH, तीन KOH, और उसके बाद ये रहा एनिलीन और ये रहा आपका क्लोरोफॉर्म। तो ये देखिए aniline, chloroform, three KOH, three KCl, three H2O और आइसोसाइनाइड मिल गया। तो ये था पूरा मैकेनिज्म <coughs> carbylamine reaction का मैकेनिज्म। सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट जो था ना सर इस रिएक्शन का, वो ये था, सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट।
इससे इंपॉर्टेंट कुछ भी नहीं था, ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट था। ये बनता है तभी आपकी प्रोसेस आगे बढ़ेगी, नहीं तो नहीं बढ़ पाएगी। बिल्कुल ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट था, जिसने इसको लगा डाला लाइफ झिंगा लाला, कोई दिक्कत की बात नहीं है। बिल्कुल शानदार तरीके से, एक नंबर बोले तो झकास तरीके से, कोई दिक्कत की बात नहीं थी। ठीक है, जल्दी नोट डाउन करेंगे, <coughs> जल्दी जल्दी जल्दी, बढ़िया, एक नंबर एक नंबर। चलो जल्दी नोट डाउन कर लो सर, हो जाए तो बताइएगा जरूर, है ना, बताना जरूर है भैया, हो जाए तो, है ना, कि नहीं बताओगे? बिल्कुल बताना है। चलो जल्दी, खत्म <coughs> हो गया, डन, ठीक है, क्लियर करूं? ठीक है सर। तो फाइनली इसका स्क्रीनशॉट ले लिया था। ये अपना था आज carbylamine reaction, और यहां पर carbylamine test खत्म होता है। <coughs> बस याद रखना, ये टेस्ट सिर्फ और सिर्फ प्राइमरी अमीन देता है, ना तो ये टेस्ट सेकेंडरी अमीन देगा और ना तो टेस्ट ये टर्शरी अमीन देगा। ये दोनों ये टेस्ट बिल्कुल नहीं देंगे, सिर्फ और सिर्फ कौन देगा? प्राइमरी अमीन देगा। कौन देगा? प्राइमरी अमीन। 101% इस बात को ध्यान में रखना है, ठीक है, पक्का हो गया, डन, क्लियर है। जल्दी एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर अपन फाइनली इसको वीडियो को कंक्लूड करते हैं। डन, ठीक है, चलिए तो फाइनली ये समाप्त होता है। सर इंपॉर्टेंट टेस्ट था, इंपॉर्टेंट रिएक्शन थी, नेम रिएक्शन थी, डिस्टिंग्विश टेस्ट था, इसलिए आपको बताना जरूरी था। <coughs> बढ़िया तरीके से लिखिए, अच्छे से समझिए, कोई डाउट हो तो मुझे बताइए, और बढ़िया लगा हो तो एक बार फायर वाला इमोजी जरूर हो जाए कि सर मजा आ गया है, एक नंबर, बोले तो झकास तरीके से, शानदार तरीके से और मजेदार तरीके से, ठीक है। बाकी आप सभी जानते हैं रेगुलरली आपको इलेवेंथ ट्वेल्थ के recorded lectures as well as live lectures दिए जा रहे हैं कि आपकी पढ़ाई बहुत मजबूत होते चले। <coughs> रेगुलरली आपको कंटेंट प्रोवाइड <coughs> किया जा रहा है <coughs> कि आपको कोई दिक्कत की बात ना हो। आप सभी जानते हैं Magnet Brains के दो चैनल हैं, देखिए, एक इंग्लिश मीडियम और एक हिंदी मीडियम। <coughs> अगर इंग्लिश मीडियम की बात करें तो CBSE बोर्ड, दिल्ली बोर्ड दोनों कवर करवाया जाता है। वहीं हिंदी मीडियम की बात करें तो CBSE दिल्ली बोर्ड के साथ Bihar board, UP board, MP board और राजस्थान बोर्ड, इनको भी कवर करते हैं। साथ ही साथ वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश, इनको भी कवर किया जाता है, कोई दिक्कत की बात नहीं होती है। E books, E-Notes, E books, E-Notes, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाती है, जहां से आपको पर्टिकुलरली बढ़िया तरीके से आपको नोट्स प्रोवाइड हो जाएंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं होगी। अच्छा, जो फर्स्ट टाइम चैनल पे आए हो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जिससे आपको आगे के लेक्चर्स और वीडियोस बढ़िया और शानदार तरीके से मिलते जाएं। भैया दबा के लाइक और शेयर करेंगे बिल्कुल शानदार तरीके से, तभी मजा आने वाला है, नहीं तो फिर मजा नहीं आएगा। तो मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए फिर बाय बाय। और सर कब? कल आएगा एक और बेहतरीन लेक्चर। सर कितने बजे? सेम टाइम सेम जगह। तो कल मिलेंगे, तब तक के लिए bye bye, thank you so much, जय हिंद।